कि जो जो इलेक्शन नज़दीक आएंगे, ed, इनकम टैक्स वगैरह ये और भी अपोजिशन के लीडरों को पकड़ने की कोशिश करेंगे। जो सत्ता पक्ष के खिलाफ लोगों को जागरूक करने का काम करते हैं या बोलने का काम करते हैं या देश के लोगों के फंडामेंटल राइट की जो खुल के बात कर रहे हैं या करते हैं, उन सब को अगर कोई एजेंसी कार्रवाई भी करती है, इस वक्त कम से कम हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट को उनके फंडामेंटल राइट न केवल इन नेताओं के, इन नेताओं से देश के लोगों के फंडामेंटल राइट भी जुड़े हुए हैं और अपनी मन मर्जी से देश को चलाना चाहते हैं।
हम्म। हम्म।
पहले तो आनन फानन में कानून पास करना, देश के पार्लियामेंटेरियन को सस्पेंड करना, ये अपने आप में बहुत एक दाग है।
हम्म।
राम राज्य की, राम मंदिर की बात करते हैं और वहाँ पे गैंग रेप होता है और वो लोग वहाँ यूनिवर्सिटी में चक्कर काटते हैं, वीडियो क्लिपिंग होने के बावजूद भी जिनको गिरफ्तार नहीं किया जाता, दो महीने गिरफ्तारी के हो जाते हैं और बात करते हैं राम राज्य की, कोई राम राज्य ना था, ना है, ना होगा।
हम्म। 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 नमस्कार, मैं BEAUTY GIRI और आप देख रहे हैं National Dastak। 2024 का इंतजार था और वो 24 आ चुका है और लोकसभा चुनाव जो है वो बेहद करीब है, जिसको लेकर सत्ता पक्ष और विपक्ष तमाम तरीके की तैयारियां कर रही हैं। वहीं अगर ed cbi की बात करें तो वो इस लोकसभा चुनाव आने से पहले काफ़ी एक्टिव हो गई है और लगातार विक-, विपक्षों पर जो है शिकंजा कसना वो शुरू हो चुका है। और आज की खबर के पर बात करें तो सुबह से ही टी-, टीवी मीडिया पर, नेशनल मीडिया पर ये खबर चलाई जा रही है कि केजरीवाल की, arvindkejariwal की गिरफ्तारी तो तय है। इसी मुद्दे पर हमारे साथ बातचीत करने के लिए मौजूद है सुप्रीम कोर्ट के वकील BALRAJ SINGH MALIK। सर, क्या कहेंगे, केजरीवाल की गिरफ्तारी की तैयारी हो रही है, वो कह रहे हैं कि ये इनलीगल है, क्या कहेंगे आप?
भाई मामला तो काफ़ी पुराना है। जब मामला मनीष सिसोदिया को गिरफ्तार किया था, एजेंसियां स्ट्रांग एजेंसी हैं, इनको पता था अगर कौन-कौन लोग शामिल हैं, अगर इनके पास एविडेंस थे इस बात के तो उसी वक्त सब कुछ कर लेना चाहिए।
हम्म। हम्म।
अब तो पूरे देश को ये वैसे भी इलेक्शन की वजह से नज़र आ रहा है कि जो जो इलेक्शन नज़दीक आएंगे, ed, इनकम टैक्स वगैरह ये और भी अपोजिशन के लीडरों को पकड़ने की कोशिश करेंगे और ख़ासतौर पे उन चेहरों को जो ज़्यादा प्रचार प्रसार कर सकते हैं इलेक्शन के अंदर, तो इसलिए इस पर शंका हो रही है देश को।
हम्म। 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 हम्म।
और ये तौर तरीका ये
हम arvindkejariwal भी यही कह रहे हैं कि ये इसलिए मुझे गिरफ्तार करना चाहते हैं कि लोकसभा चुनाव में मैं प्रचार प्रसार ना कर सकूं और बंद रहूं।
देखो, ये उनके बा-, उनको ये अच्छा बहाना भी है और ये बात हकीकत है, देश इस तरह सोचता है कि भाई कोई आदमी अपराध कर रहा है और आर्थिक अपराध किसी ने किया है, उसमें इंतजार किस बात का है?
हाँ। हम्म। हम्म। हम्म।
वो शुरू में ही उनको प-, पकड़ना चाहिए और उसमें कुत्ते बिल्ली वाला क्या गेम हो, हो, होना थोड़ा चाहिए कि तुरंत अगर उनके खिलाफ एविडेंस है तो क्लियर कट नोटिस दे के बुलाना भी चाहिए और अगर उनको लगता है वाकई सॉलिड एविडेंस है, उसको बताने में क्या बुराई है?
हम्म।
और फिर गिरफ्तारी करनी है तो गिरफ्तारी कर लेनी चाहिए थी पहले ही।
हम्म।
ये इतने दिनों का इंतज़ार, ये समझ में नहीं आ रही बात कि ये हमारी एजेंसीज का दुरुपयोग हो रहा है या सदुपयोग हो रहा है।
हम्म।
सदुपयोग तो ये है कि एजेंसियां सारा साल लगातार अपना काम जारी रखें और जो भी उसमें अपराधी नजर आए उन पर कार्रवाई हो और कोर्ट के सामने उनको पेश किया जाए।
हम्म। हम्म। हम्म।
और कोर्ट को भी तुरंत, खासतौर पे ऐसे मामलों में जिसमें आर्थिक अपराध के साथ साथ पॉलिटिकल लोग शामिल हैं, उसमें ये देखना चाहिए कि ये पॉलिटिकल वेंडेटा की वजह से तो नहीं है, कोई एक पार्टी सत्ता में बने रहने के लिए अपने ओपोनेंट के साथ ये मिसयूज ऑफ द पावर तो नहीं कर रहे हैं, अब्यूज ऑफ द प्रोसेस तो नहीं करी एजेंसीज।
हम्म। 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 हम्म।
सब बातों को ध्यान में रखने की ज़रूरत है।
हम्म।
और इलेक्शन के नज़दीक तो मैं ये कहता हूँ, और एज ए लॉ का स्टूडेंट, कोई भी पॉलिटिकल नेता, ख़ासतौर पे जो ओपोनेंट हैं, जो अपोजिशन में हैं, जो सत्ता पक्ष के खिलाफ लोगों को जागरूक करने का काम करते हैं या बोलने का काम करते हैं, या देश के लोगों के फंडामेंटल राइट की जो खुल के बात कर रहे हैं या करते हैं, उन सबको अगर कोई एजेंसी कार्रवाई भी करती है, इस वक्त कम से कम हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट को उनके फंडामेंटल राइट न केवल इन नेताओं के, इन नेताओं से देश के लोगों के फंडामेंटल राइट भी जुड़े हुए हैं।
हम्म। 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 हम्म।
क्या जुड़े हुए हैं कि ये लोग देश को बता पाएँ कि सरकार क्या गलत कर रही है, क्या ठीक कर रही है, क्या करना चाहिए था, क्या नहीं करना चाहिए था। इसमें देश के साथ पॉलिटिकल जस्टिस में बहुत अहम भूमिका होती है अपोजिशन की भी, कि वो लोगों को बताते हैं कि टारगेट क्या था, वादे क्या थे, पूरे किए नहीं किए, ये कहाँ गड़बड़ है।
हम्म।
ये एक तरह से प्रहरी हैं, इसके समाज के प्रहरी हैं, समाज को ये बताने का काम करते हैं।
हम्म। अगर हाँ।
बहुत बार सरकार खाली अच्छी बातें तो दिखाती है और अपनी गलत बातों को छुपाना चाहती है।
हम्म।
तो ये प्रहरी हैं अपोजिशन के लोग, अपोजिशन नहीं है, ये वो लोग हैं जो सत्ता में शामिल नहीं हैं, जो सत्ता से बाहर बैठ के व्यवस्था में भागीदारी करते हैं।
हम्म।
वो सब लोग, ऐसे लोगों पे कोई भी कार्रवाई इस समय हो उसको प्रोटेक्शन देनी चाहिए कोर्ट को, खासतौर पे ऐसे लोगों को।
हम्म। सरकार क्या लोकसभा के लिए इतनी पागल, मतलब इतनी बेचैन है कि अगर ड्राइवरों की बात करें तो आनन फानन में सस्पेंड किया गया सांसदों को, विपक्षों को, और उसके बाद बिल लागू कर दिया गया। ड्राइवरों ने जब हंगामा किया तो शाम तक सरकार जो है वो घुटने पर आ गई। वहीं राम मंदिर जो है तुरंत जो लोकसभा के जस्ट करीब लाकर उसकी उद्घाटन की जा रही है ताकि जनता को, और वहीं विपक्षों की अगर बात करें तो लोकसभा पास आते आते इनकी गिरफ्तारी शुरू हो रही है। तो ये सारा जो सिस्टम है वो सिर्फ लोकसभा को देखते हुए किया जा रहा है।
ये शासन मानसिकता से काम होता है, डेमोक्रेसी में ऐसा नहीं चलता, ना चलना चाहिए।
हम्म।
ये अनडेमोक्रेटिक है सब कुछ।
हम्म।
ये सारे के सारे तौर तरीके व्यवस्था के खिलाफ हैं।
हम्म।
इसमें ये होता है जैसे व्यवस्था के नाम पे कोई आदमी कब्जा रखना चाहता देश पे और अपनी मन मर्जी से देश को चलाना चाहते हैं। पहले तो आनन फानन में कानून पास करना, देश के पार्लियामेंटेरियन को सस्पेंड करना, ये अपने आप में बहुत एक दाग है देश की डेमोक्रेसी पे।
हम्म। हम्म। हम्म।
ये धोखा है एक तरह से, ये देशद्रोह है।
हम्म।
देशद्रोह का क्या मतलब है देशद्रोह वो है जब देश की जनता के अनुरूप जो काम ना हो, देश की जनता को मूर्ख बनाया जाए, देश की जनता से बातें छुपाई जाए और देश के लोगों के हक की बात करने वाले नेताओं पे छापे मार के उनको गिरफ्तार किया जाए, या देश के बोलने वाले पत्रकारों को किसी न किसी तरीके से उनके चैनल बंद किए जाएं या उनको मुकदमों में अंदर जेल में डालने का काम किया जाए, या देश की सारी व्यवस्था का मिसयूज किया जाए, पुलिस का मिसयूज किया जाए, न्यायिक व्यवस्था का मिसयूज किया जाए, ये है असली देशद्रोह।
हम्म। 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 हम्म।
और देशद्रोह कोई ये नहीं है कि कोई हथियार उठा लिए तो देशद्रोह होगा।
हम्म।
असली बड़ा देशद्रोह ये हो रहा है।
हम्म।
और पार्लियामेंट में भी देशद्रोह हुआ है।
हम्म।
पार्लियामेंट में सारे एमपी जो कानूनों को फटाफट बिना बहस के, बिना एविडेंस के, बिना रिसर्च के पास करवाने में जो भागीदार भागीदारी जिन लोगों ने की है, वो देशद्रोह देशद्रोही लोग हैं, देशद्रोह में वो शामिल लोग हैं।
हम्म। हम्म।
इसलिए पार्लियामेंट को एक अड्डा बनाया गया इस तरह से, क्योंकि जो एमपी हैं वो खाली एमपी नहीं हैं, वो देश की जनता को रिप्रेजेंट करते हैं।
हम्म। हम्म।
एमपी को सस्पेंड करने का मतलब है उसके हलके की पूरी जनता को सस्पेंड करना, बाहर करना, उस सिस्टम से बाहर निकालना, आवाज़ बंद करना।
हम्म, उनकी आवाज बंद कर देना। हाँ।
डेमोक्रेसी में ये नहीं चल सकता।
हाँ।
डेमोक्रेसी मेजोरिटी के साथ कानून पास करने का नाम नहीं है।
हम्म।
डेमोक्रेसी बहुमत हो जाए और तुम सरकार बना के बैठ जाओ और देश पे कब्जा कर लो, ये डेमोक्रेसी नहीं है।
हम्म।
डेमोक्रेसी होती है हर एक की बात सुनना, हर एक बात पे पूरी रिसर्च के साथ, और जो जो लोग उससे प्रभावित होते हैं उन सब लोगों की बातें सुन के जब कोई कानून पे बहस करना और बहस में सबकी भागीदारी करना और पूरा समय देना, हर प्रश्न का उत्तर देना, फिर भी सब कुछ होने के बावजूद भी फिर भी अगर मान लो रसा कसी हो जाए, तब जाके मेजोरिटी का सदुपयोग हो सकता है।
हम्म। रस्सा कसी, हाँ, हाँ। हम्म।
मेजोरिटी दुरुपयोग करने के लिए नहीं बनी है। मेजोरिटी की सरकार का संविधान में भी प्रोविजन नहीं है।
हम्म।
संविधान ये कहता है लीडर ऑफ the house, वो प्रेसिडेंट, प्राइम मिनिस्टर हो या मुख्यमंत्री हो, और वो हाउस है, हाउस पार्टियों में नहीं बांट सकते।
हम्म। हम्म। हम्म।
हाउस को आप ट्रेजरी बेंच और अपोजिशन बेंचेज में नहीं बांट सकते।
हम्म।
ये गलत तरीका देश में चल रहा। पार्लियामेंट में भी जो बैठने का तरीका ये अनडेमोक्रेटिक है, ये बिल्कुल बकवास है।
हम्म। हम्म।
और देश में जो बहस के मुद्दे हैं और जो कानून बना रखा है व्हिप जारी करने का, ये बिल्कुल टोटल अनडेमोक्रेटिक कानून है।
हम्म।
जिसने भी बनाया वो भी अब भुगत रहे हैं। और इसको जारी रखना लोगों की आवाज़ दबाना है, क्योंकि लोगों की मर्जी के मुताबिक तो मेंबर पार्लियामेंट बोल ही नहीं सकते।
हम्म।
अगर आपने व्हिप जारी कर दिया, यानी पशुओं को लाठी और चाबुक से मारने वाला कानून पास कर दिया, तुम्हें चाबुक लगेगा, तुम्हारे खिलाफ कार्रवाई होगी, ये टोटली अनडेमोक्रेटिक और जल्दबाजी में पास किए हुए कानून जनता के कानून नहीं है, वो धोखे से पास किए हुए कानून है।
हम्म। हम्म। हम्म।
इस तरह से धोखे से कानून पास करना ये असली देशद्रोह है।
हम्म। अभी अगर बात करें, अगर सांसदों की जो प्रतिनिधित्व करते हैं अपनी जनता का, वहीं प्रधानमंत्री के संसदीय क्षेत्र में गैंगरेप होता है। गैंगरेप करने वाले आईटी सेल के संयोजक सह संयोजक होते हैं, उनको दो महीने तक पूरी छूट दी जाती है और प्रधानमंत्री या कोई भी bjp का नेता, इनफैक्ट महिला विकास मंत्रालय की जो मंत्री हैं स्मृति ईरानी, वो भी कुछ नहीं बोलती और दो महीने तक उन्हें पूरी छूट दी जाती है।
हाँ हाँ, ये दोगला चेहरा, अरे कमाल हो गया भाई।
क्या कहेंगे?
पहले तो ऐसे लोगों को तुम रखते हो या उनको तवज्जो देते हो या उनकी हिम्मत कैसे हुई? इसका मतलब ये है उन लोगों को ने आपकी शय पे और ज़्यादा गलत काम किए हैं और इसका मतलब इस तरह की शय मिलती है आपकी पार्टी में, आपके संगठन में।
हम्म। हम्म।
वरना किसी पार्टी और संगठन में जब ये अंदर खाने ये बात चलती हैं, भाई गलत काम नहीं करना है, समाज में नैतिकता का पालन करना है, अच्छा आचरण रखना है, अगर ये बातें आपके संगठन में हों तो बहुत सारे लोग तो वैसे ही या तो संगठन से भाग जाएंगे या वो गलत काम नहीं करेंगे।
हम्म।
और यहाँ पे तो जो आदमी कुकर्म में शामिल हैं, जो तीन आदमी, इनके फ़ोटो प्राइम मिनिस्टर को, गुलदस्ते प्राइम मिनिस्टर को रिसीव करना और इस तरह के इतने बड़ी बड़ी जगह इन लोगों के फ़ोटो हैं, तो ये तो अपने आप को कानून से ऊपर समझ बैठे हैं।
हम्म। हम्म।
और ऐसे लोगों की गिरफ्तारी भी दो महीने लग जाएं, इससे तो पता चलता है कि शासन व्यवस्था बिल्कुल चरमराई हुई है, रूल ऑफ लॉ नहीं है, रूल ऑफ डिक्टेटरशिप है देश में।
हम्म। हम्म।
रूल ऑफ लॉ की धज्जियाँ उड़ी हुई हैं, जुडिशियल सिस्टम बिल्कुल कमज़ोर हो गया है देश का। और पार्लियामेंट में सारे के सारे पार्लियामेंटेरियन मूक दर्शक की तरह काम करते हैं। हाथ उठाने का बस हाँ भर ली, यस हाथ उठा दिया, हो गया कानून पास, इस तरह का कानून करते हैं। और संगठन का इसे पता चलता है इस आ, सरकार में किस तरह के एलिमेंट मेन ओहदों पे हैं और आईटी सेल का कितना दुरुपयोग हो रहा है, आईटी सेल में किस तरह के बच्चे हैं इनके आईटी सेल में, जो किस तरह से लोगों को फॉलो करते हैं उनके अच्छी खबरों पे और उनका विच हंटिंग की तरह उनके पीछे लग जाते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
यही सिखाओगे क्या? बच्चों का आचरण अच्छा बनाने के लिए संस्कार दोगे या बच्चों का दुरुपयोग करोगे? ये इस तरह से तो ये लगता है कि पूरे के पूरे हमारे देश के समाज का, युवाओं का खासतौर पे दोहन हो रहा है, शोषण हो रहा है, उनको गलत रास्ते पे डाल के उनका दुरुपयोग किया जा रहा है।
हम्म। हम्म।
उसका ये एक एग्जाम्पल है कि जिनका दुरुपयोग किया जा रहा है वो लोग फिर किस हरकतों में शामिल हो जाते हैं।
सबसे बड़ा हाँ, हाँ।
जब आप अपने बच्चों को या अपने संगठन के लोगों को, युवाओं को मार्गदर्शन नहीं दे पा रहे तो देश को क्या खाक मार्गदर्शन दोगे?
हाँ, मार्गदर्शन तो अलग की बात है, जब इन्होंने रेप किया उसके पाँच दिन बाद ही पीड़िता ने उनकी पहचान कर ली, पुलिस के पास सीसीटीवी फुटेज और सारे सबूत थे। उसके बाद इन्हें मध्य प्रदेश का चुनाव प्रसार करने भेज दिया गया। वहां से आए तो आईटी सेल ने इनकी इन्हें और काम दे दिया और जिम्मेदारियां बढ़ा दी। तो अगर युवा आवाज ना उठाते तो इनकी गिरफ्तारी भी ना होती। टीवी मीडिया जो है वो लगातार राम मंदिर दिखा रही है, लेकिन ये गैंग रेप के बारे में कोई कुछ नहीं कह रहा।
हाँ, ये तो बिल्कुल बदमाशी हो रही है और मीडिया तो पूरा देशद्रोही मीडिया है इस देश का।
इनके खिलाफ तो लोगों को सामने आना चाहिए। और मैं तो कहता हूँ अहिंसक तरीके से इन सारे मीडिया चैनल हाउसेज का घेराव करना चाहिए समाज को, बिना किसी कानून का वायलेशन किए हुए, ताकि इनको शर्म आए इस बात की, तुम कर क्या रहे हो, तुम्हें करना क्या चाहिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
ये सारे के सारे पूंजीपतियों के अड्डे हैं और इसमें सारा का सारा वो काम होता है जो सरकार चाहती है, इसके अलावा कुछ काम नहीं होता।
हाँ।
लानत है जब फुट वीडियो क्लिपिंग आने के बाद भी पुलिस प्रशासन नहीं काम कर रहा, तो इसका मतलब किसी का दबाव था, कोई इनको रोक रहा था, और कौन रोक रहा था, उन वो लड़कों के फोटो किस किस के साथ हैं, इसका मतलब कहाँ कहाँ से दबाव था।
हम्म। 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 हम्म।
इससे साबित होता है जब वहाँ गैंग रेप हो के ये हालात हैं, दो महीने तक ए, कोई मुकदमा या उनकी गिरफ्तारी नहीं होती ऐसे मामलों में भी, तो महिलाओं का सशक्तिकरण कहाँ हो रहा है?
हम्म।
कितना खतरनाक काम है। अरे पहलवानों का आज तक वो उनको अपना बचाने के लिए, अपना मान सम्मान बचाने के लिए अपने पदक लौटाने पड़ रहे हैं इस देश में।
हम्म।
ये देश बिल्कुल गलत रास्ते पे चल रहा है और आज की सत्ता सत्ता में बने रहने के लिए कुछ भी कुकर्म कर सकती है और कर भी रही है।
हम्म। हम्म। हम्म।
और देश गवाह है, देश अब सब समझ रहा है। देश को कम से कम किसी भी तरीके का मन भेद मिटा के, मतभेद मिटा के ऐसे लोगों से पीछा छुड़ाना चाहिए देश का।
हम्म।
असली देशभक्ति ये है।
bjp और amitshah चाहे modi जी, जो modi जी के डंके जो पूरे दुनिया भर में बजवा रहे हैं, bjp जिस उत्तर प्रदेश का डंका पूरे देश भर में पीट रही है कि ऐसा राम राज्य और सुशासन और कहीं नहीं है, इसलिए और तमाम इसके एग्जाम्पल दिए जाते हैं हर जगह, उसी उत्तर प्रदेश में ऐसी चीजें होती है और उसी प्रधानमंत्री के संसदीय क्षेत्र में ऐसा होता है, पर प्रधानमंत्री एक शब्द कुछ नहीं कहते।
ये राम राज्य को तो एक ऐसा बना दिया है, इतना गलत शब्द बना दिया है, इससे तो खिन आने लगी है राम राज्य।
हम्म।
राम राज्य कोई कहाँ था, कहाँ है, कहाँ होगा, ये सब किताबों में मनगढ़ंत बातें हैं, ऐसा कुछ नहीं था।
हम्म। हम्म। हम्म।
होता तो दिखाई दे जाता, कम से कम अब तो दिखाई देता।
हम्म। हम्म।
जिस राम राज्य की, राम मंदिर की बात करते हैं और वहाँ पे गैंग रेप होता है और वो लोग वहाँ यूनिवर्सिटी में चक्कर काटते हैं, वीडियो क्लिपिंग होने के बावजूद भी जिनको गिरफ्तार नहीं किया जाता, दो महीने गिरफ्तारी के हो जाते हैं और बात करते हैं राम राज्य की।
हम्म। हम्म।
कोई राम राज्य ना था, ना है, ना होगा।
हम्म। हम्म।
समाज का राज्य रहेगा। समाज बड़ी चीज़ है, कोई एक आदमी के राज्य होने से देश में अमन चैन होगा, ये बकवास है, ये ढोंग है।
हम्म।
इसी मानसिकता के लोग हैं, शासन मानसिकता के लोग। जो एक मसीहा आएगा दुनिया को बचाएगा, या एक मसीहा था दुनिया बड़ी अच्छी चल रही थी, कहाँ ये कागज़ों में राम राज्य है, था, रहेगा।
हम्म। हम्म।
धरती पे कोई राम राज्य नहीं, समाज का राज्य, समाज का अपना व्यवस्था है, व्यवस्था उसी को बनाने के लिए हमारे देश का कॉन्स्टिट्यूशन है। इसमें राम राज्य वाज्य की कोई स्थान नहीं है। यहाँ पे प्रजा का राज्य की बात है, राम राज्य नहीं, प्रजा का राज्य है, था, रहेगा। और प्रजा का ही राज्य, प्रजा की ही व्यवस्था प्रजा खुद बनाएगी, डेमोक्रेसी उसका नाम है। राम राज्य के लिए कोई जगह नहीं है संविधान में।
तो इससे साफ जाहिर होता है कि जिस उत्तर प्रदेश के और जिस सुशासन की व्यवस्था की डंका पीटी जाती है और चुनाव प्रचार में जिसका एग्जाम्पल दिया जाता है, उसी उत्तर प्रदेश में महिलाएं सुरक्षित नहीं है और उत्तर प्रदेश महिलाओं के मामले में नंबर वन पर चला गया है, जहां महिलाओं के साथ सबसे ज़्यादा शोषण और अत्याचार, अपहरण और तमाम चीज़ें होती हैं, उसमें उत्तर प्रदेश अव्वल नंबर पर है। प्रधानमंत्री के संसदीय क्षेत्र में महिलाएं सुरक्षित नहीं है और प्रधानमंत्री इस पर एक शब्द नहीं कहते। मीडिया के पास फुर्सत है राम राज्य और अयोध्या के मंदिर दिखाने में, राम मंदिर दिखाने की, लेकिन उसके पास फुर्सत नहीं है कि वो BHU के गैंग रेप के बारे में चर्चा करे, उन आरोपियों की बारे में बात करें जो आईटी सेल में bjp में बैठे हुए हैं और उनकी गिरफ्तारी नहीं होती है। ड्राइवरों के काले कानून के बारे में बात करने की फुर्सत नहीं है। इस पूरी बातचीत पर अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिए। कैमरामैन ASHISH के साथ BEAUTY GIRI, national Dastak।
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो National Dastak को Subscribe करने के लिए रेड कलर के Subscribe बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।